deled 2019 बैच के ऐसे प्रशिक्षु जिनकी सेकेंड सेमेस्टर में बैक थी, इस वजह से उन अभ्यर्थियों को चतुर्थ सेमेस्टर की परीक्षा में सम्मिलित होने का मौका नहीं मिला। अब वो अपना बैक पेपर सेकेंड सेमेस्टर का पास कर चुके हैं तो उनकी फोर्थ सेमेस्टर की परीक्षा का आयोजन पीएनपी के द्वारा कब किया जाएगा? साथ ही deled 2017 बैच के ऐसे प्रशिक्षु जिन्होंने चतुर्थ सेमेस्टर में तीन बार बैक लगने के बाद से एससीईआरटी कार्यालय पर प्रत्यावेदन दिया, लेकिन 19 बैच के फ्रेश प्रशिक्षुओं के साथ उन अभ्यर्थियों को प्रत्यावेदन सबमिट करने के बाद भी एडमिट कार्ड जारी नहीं किया गया और उनको परीक्षा में सम्मिलित होने का मौका नहीं दिया गया। ऐसे प्रशिक्षु जिनकी तीन बार बैक लग चुकी है, उनको आने वाली चतुर्थ सेमेस्टर की परीक्षा में मौका दिया जाएगा या फिर नहीं, इसके रिगार्डिंग इस वीडियो में हम लोग डिटेल में चर्चा करने वाले हैं। तो अंत तक जरूर जुड़े रहिएगा इस वीडियो के साथ बिना किसी पार्ट को स्किप किए हुए। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज और आप देख रहे हैं career bit यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। पीएनपी के अनुसार deled 19 बैच के बैक प्रशिक्षु जिनकी सेकंड सेमेस्टर में बैक रह गई थी, अब वो पास हो चुके हैं, उनकी फोर्थ सेमेस्टर की परीक्षा दिसंबर माह में कराया जाना प्रस्तावित है। दिसंबर के पहले या फिर ज़्यादा से ज़्यादा दूसरे सप्ताह में चतुर्थ सेमेस्टर के रिजल्ट की घोषणा कर दी जाएगी जो 19 बैच के फ्रेश प्रशिक्षु थे। उसके बाद से फोर्थ सेमेस्टर बैक प्रशिक्षुओं के लिए फोर्थ सेमेस्टर का आवेदन लिया जाएगा और दिसंबर के अंतिम सप्ताह तक इनकी परीक्षा होना प्रस्तावित है पीएनपी के अनुसार। साथ ही सत्रह बैच के ऐसे प्रशिक्षु जिनका तीन बार बैक लग चुका था फोर्थ सेमेस्टर में और उनको पिछली फोर्थ सेमेस्टर की परीक्षा में सम्मिलित होने का मौका नहीं दिया गया, हालांकि उन्होंने प्रत्यावेदन एससीईआरटी कार्यालय पर जमा किया था, तो उन अभ्यर्थियों को भी इन्हीं अभ्यर्थियों के साथ दिसंबर में होने वाली चतुर्थ सेमेस्टर की परीक्षा में मौका दिया जा सकता है पीएनपी के अनुसार। अब बात कर लेते हैं 18 बैच में भी ऐसे हजारों की संख्या में प्रशिक्षु हैं जिनकी फोर्थ सेमेस्टर में तीन बार बैक लग चुकी है, क्योंकि अगर आप प्रमोटेड कैंडिडेट थे थर्ड सेमेस्टर 18 बैच में तो फ्रेश प्रशिक्षुओं के साथ फोर्थ सेमेस्टर में पार्टिसिपेट करने का आपको मौका मिला। उसके बाद से 18 बैच के नॉन प्रमोटेड अभ्यर्थियों के साथ फोर्थ सेमेस्टर में पार्टिसिपेट करने का मौका मिला और अब 19 बैच के फोर्थ सेमेस्टर फ्रेश कैंडिडेट के साथ आप पार्टिसिपेट कर चुके हैं। तो अब आपका मैक्सिमम तीन अटेम्प्ट समाप्त हो चुका है। अब अगर आपकी बैक लगती है तो क्या आपको मौका मिलेगा या नहीं? शर्त यह है कि जिस सेमेस्टर में आपकी तीन बार मैक्सिमम अटेम्प्ट समाप्त हो चुकी है उसके अलावा किसी सेमेस्टर में आपकी बैक नहीं होनी चाहिए। अभी सितंबर 2021 में जो फर्स्ट सेमेस्टर में चौथी बार अटेम्प्ट करने का मौका अभ्यर्थियों को दिया गया था, उसमें शर्त यही रखी गई थी। स्क्रीन पर आप देख पा रहे होंगे, सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय द्वारा दिनांक 11 सितंबर 2021 को जो सभी डाइट प्राचार्य को पत्र लिखा गया था उसमें यही शर्त मेंशन की गई है। आप स्क्रीन पर देखिए, प्रथम सेमेस्टर के ऐसे परीक्षार्थी जो एक विषय में तीन बार अनुत्तीर्ण हैं तथा उनके द्वारा शेष अन्य सेमेस्टर उत्तीर्ण कर लिए गए हों को एक अंतिम अतिरिक्त अवसर प्रदान करने हेतु प्रवेश पत्र ईमेल और वेबसाइट पर प्रेषित की गई है। कहने का मतलब कि अगर आपकी चतुर्थ सेमेस्टर में परीक्षा में आप प्रत्यावेदन सबमिट कर रहे हैं परीक्षा में सम्मिलित होने के लिए, तो चतुर्थ सेमेस्टर में ही आपकी की पर्टिकुलर किसी सब्जेक्ट में बैक होनी चाहिए। उसके अलावा जो प्रथम, सेकेंड और तृतीय सेमेस्टर वो आप क्लियर पास होने चाहिए, तभी आपको मैक्सिमम अटेम्प्ट समाप्त होने के बाद चौथी बार मौका दिया जा सकता है। तो अट्ठारह बैच, सत्रह बैच और पहले के जो भी बैच के अभ्यर्थी हैं, जो जिनका तीन बार मैक्सिमम अटेम्प्ट समाप्त हो चुका और बाकी सभी सेमेस्टर क्लियर है, तो वो सभी एस पर प्रत्यावेदन दीजिए। आप सभी का एडमिट कार्ड एस और पीएनपी के द्वारा जारी किया जाएगा, क्योंकि ऐसे ही पिछले वर्ष भी पिछली परीक्षाओं में भी एडमिट कार्ड जारी किए गए हैं जिनका मैक्सिमम अटेम्प्ट समाप्त हो चुका था। उम्मीद करता हूं आप सभी के डाउट क्लियर हुए होंगे। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।